हेलो फ्रेंड, मैं दीपक उपाध्याय स्वागत करता हूं आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल पे जिसका नाम है टेक्निकल एनालिसिस ऑफ स्टॉक्स। तो फ्रेंड आज हम यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं hindustan petrolium share का टेक्निकल एनालिसिस। तो फ्रेंड यहाँ पे आप देख सकते हैं hindustan petrolium का जो स्टॉक है यहाँ पर ब्रेकआउट लिया दो सौ साठ रुपए के ऊपर और ब्रेकआउट लेते ही स्टॉक में अच्छा खासा पोटेंशियल दिखाई दिया और लगभग लगभग तीन सौ चालीस रुपए के आसपास हमें स्टॉक यहाँ पर जाता हुआ दिखाई दिया। कहाँ तक और तेजी रह सकती है, कहाँ पर ब्रेकआउट का सिनेरियो बन रहा है, इस पर हम करने वाले हैं चर्चा। तो फ्रेंड यहाँ पर आप देखिएगा आपके सामने यहाँ पर जो चार्ट प्रेजेंट किया गया यह है वीकली कैंडलस्टिक पैटर्न चार्ट। यहाँ पर एक कैंडल एक वीक को रिप्रेजेंट करते हुए आपको शो कर रही है। नीचे की तरफ अगर आप देखें तो दो सौ रुपए पे, ये देखिएगा दो सौ रुपए पे ब्रेकआउट मिला और दो सौ रुपए पे ब्रेकआउट लेते ही स्टॉक में तेजी कहाँ तक की आई ये देखिएगा लगभग लगभग दो सौ चौसठ, दो सौ पैंसठ रुपए के आसपास। फिर से स्टॉक नीचे की तरफ गिरता हुआ दिखाई दिया लगभग दो सौ पच्चीस तक और यहाँ पर भी ब्रेकआउट हुआ था, ये देखिएगा दो सौ साठ का ब्रेकआउट यहाँ पर होता है, स्टॉक ऊपर जाता है कहाँ तक, लगभग लगभग तीन सौ पच्चीस के आसपास तक। फिर स्टॉक में गिरावट होती है। अब जो रेड लाइन आपको दिखाई दे रही है दो सौ दिनों के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज लाइन है, यहाँ पर सपोर्ट लेकर के स्टॉक फिर ऊपर की तरफ चलता है तीन सौ पचास रुपए के आसपास। ये देखिएगा तीन सौ चौपन तक स्टॉक यहाँ पर गया था, फिर गिरावट करके सपोर्ट किया, फिर से स्टॉक ऊपर की तरफ जाता है। फाइनली फिर पुरानी रेंज में स्टॉक लौटा, नीचे की तरफ दो सौ पे सपोर्ट लिया और दो सौ से दो सौ साठ रुपए के बीच में किस तरह स्टॉक चल रहा है आप यहाँ पर देख सकते हैं। ऊपर की तरफ अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर रेजिस्टेंस जो है दो सौ साठ रुपये है और नीचे की तरफ दो सौ रुपये सपोर्ट। यहाँ आप देखेंगे दो सौ साठ का लेवल टूटा है, किस जगह की हम बात कर रहे हैं ये देखिएगा दो सौ साठ रुपये का जो ये लेवल था ये टूटा और स्टॉक ऊपर गया तीन सौ रुपये के आसपास और तीन सौ रुपये से फिर स्टॉक नीचे की तरफ हमें आता हुआ दिखाई दिया। ये देखिएगा यहाँ से स्टॉक फिर ऊपर की तरफ चलता है, एक बार फिर से दो सौ साठ रुपए का लेवल टूटा और ना सिर्फ लेवल टूटा, यहाँ से स्टॉक ऊपर की तरफ में भागता हुआ दिखाई दिया और फिलहाल तीन सौ चालीस पे स्टॉक चल रहा है। यदि कंटिन्यू तेजी रहती है तो स्टॉक तीन सौ चौपन रुपए तक कम से कम जाएगा और यदि तीन सौ चौपन पे ब्रेकआउट मिल जाता है, इस बात का भी ध्यान रखिएगा, अभी तो होल्डिंग कंटिन्यू रखिए, लेकिन तीन सौ चौपन पे यदि ब्रेकआउट मिला तो ऊपर की तरफ चार सौ रुपए के आसपास के टारगेट भी आपको देखने को मिल सकते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पर मैं रिकमेंड करूंगा एक छोटे से स्टॉप लॉस के साथ अपनी होल्डिंग को कंटिन्यू कर सकते हैं। फ्रेश एंट्री का सोच रहे हैं तो यहाँ पर अगर आप फ्रेश एंट्री करेंगे तो नीचे की तरफ दस से बीस पॉइंट का आपको स्टॉप लॉस रखना होगा, ऊपर की तरफ लगभग चार सौ रुपए तक का टारगेट आपको मिल सकता है। लेकिन यहाँ पर ब्रेकआउट पर निर्भर करता है, यदि ब्रेकआउट नहीं हुआ तो यहाँ से रिजेक्शन भी पॉसिबल है। तो फ्रेंड ये था हमारा technical view hindustan petroleum share को लेकर के। इसी तरह के और भी वीडियो पाने के लिए चैनल को अभी लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you so much for watching this video.